जय हिंद दोस्तों, Daksham Military School में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना परीक्षा 2023 के संबंध में बात करने जा रहे हैं। यह परीक्षा झारखंड राज्य के राजकीय राजकीयकृत कस्तूरबा मॉडल प्रोजेक्ट अल्पसंख्यक या गैर सहायता प्राप्त अनुदानित विद्यालयों में नामांकित व नियमित रूप से अध्ययनरत छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति प्रदान करने हेतु मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना प्रख्यापित किया गया है। योजना के तहत चयनित छात्र छात्राओं को कक्षा नौ से बारह तक छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। छात्रवृत्ति के लिए छात्र छात्राओं का चयन प्रतियोगी परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। इसके लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट www.gac.jharkhand.gov.in/jac पर अप्लाई कर सकते हैं। इस परीक्षा को CMMS के नाम से भी जाना जाता है तथा हर राज्य में अपनी एक अलग परीक्षा कराई जाती है। योजना के बारे में जान लेते हैं। इस योजना के अंतर्गत प्रतिवर्ष पाँच हजार छात्र छात्राओं हेतु सीट निर्धारित है। छात्रवृत्ति हेतु छात्र छात्राओं का चयन प्रतियोगी परीक्षाओं के आधार पर किया जाएगा। प्रत्येक जिले में अधिकतम 400 छात्र छात्राओं का ही चयन किया जाएगा। चयनित सभी छात्र छात्राओं को कक्षा नौ से बारह तक बारह हजार रुपये की वार्षिक छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। मतलब हर महीने एक हज़ार की स्कॉलरशिप प्रोवाइड कराई जाएगी। कक्षा नौ से ग्यारह तक आयोजित होने वाले प्रति वार्षिक परीक्षा मतलब कक्षा नौ, दस, ग्यारह में संबंधित छात्र छात्राओं को, मतलब जो इस परीक्षा को पास कर लेंगे, उसके बाद क्लास नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ में उन बच्चों को साठ परसेंट अंक लाना अनिवार्य है। अगर वो किसी भी वर्ष साठ प्रतिशत अंक नहीं ला पाते हैं तो आगामी वर्ष मतलब अगले वर्ष में उनको वो छात्रवृत्ति का लाभ नहीं मिलेगा। चयनित छात्र छात्राएं राज्य के अंतर्गत किसी भी विद्यालय C B S E, I C S E या अन्य विद्यालय में नामांकन ले सकते हैं, किसी भी स्कूल में एडमिशन ले सकते हैं, तब भी उनको छात्रवृत्ति प्राप्त होती रहेगी। परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए छात्र छात्राओं की अर्हता के बारे में बात कर लेते हैं, क्या उनके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए। तो सबसे पहले तो बच्चा राजकीय, राजकीयकृत कस्तूरबा मॉडल प्रोजेक्ट अल्पसंख्यक गैर सहायता प्राप्त तथा अनुदानित विद्यालयों में नामांकित एवं नियमित रूप से अध्ययनरत हो। कक्षा सात में न्यूनतम पचपन परसेंट अंकों को अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के छात्र छात्राओं को पाँच परसेंट की छूट है, मतलब एससी और एसटी छात्र छात्राओं को पाँच परसेंट की छूट दी जाएगी। मतलब उनके अगर पचास परसेंट मार्क्स भी क्लास सेवन्थ में आए हैं तो वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अभिभावकों की वार्षिक आय की बाध्यता नहीं होगी, मतलब कोई भी बच्चा इसके लिए अप्लाई कर सकता है, उसकी फैमिली की फाइनेंशियल कंडीशन या कोई भी उसका आय प्रमाण पत्र नहीं लगना है। तीस प्रतिशत सीटें लड़कियों के लिए आरक्षित है। अगर हम परीक्षा के स्वरूप की बात करें तो दो पार्ट में परीक्षा का आयोजन होगा, जो कि नब्बे नब्बे मिनट के दो पेपर होंगे जो एमसीक्यू बेस्ड होंगे। पहले पार्ट में मेंटल एबिलिटी, बौद्धिक योग्यता परीक्षा होगी, जिसके अंतर्गत नब्बे प्रश्न होंगे, जिसमें रीजनिंग, इंग्लिश, हिंदी के क्वेश्चन आएंगे।
रीजनिंग के अंतर्गत analogy, classification, numerical series, pattern perception, hidden figure आदि क्वेश्चन आएंगे, जिसका लेवल सेवन्थ और एट्थ क्लास का होगा। खंड दो में शैक्षिक योग्यता परीक्षा, स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट, जिसके अंतर्गत विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और गणित विषय के प्रश्न आएंगे। प्रति विषय में तीस प्रश्न होंगे। प्रश्नों की संख्या नब्बे होगी, जो कि सेवन्थ और नाइन्थ क्लास, सेवन्थ और एट्थ क्लास के लेवल के होंगे। छात्रवृत्ति के चयन पर विचार हेतु आयोजित होने वाली प्रतियोगिता परीक्षा में छात्र छात्राओं को न्यूनतम साठ प्रतिशत अंक और प्रत्येक खंड में चालीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है। मतलब अगर आपके साठ परसेंट ओवरऑल और हर सब्जेक्ट में चालीस परसेंट अंक नहीं आते हैं तो आप मेरिट में आने की आपकी संभावना कम हो जाती है या उससे कम वाले बच्चे मेरिट में नहीं लिए जाएंगे। एस सी एस टी छात्र छात्राओं के लिए पैंतीस परसेंट, जो चालीस परसेंट की है वो उनके लिए पैंतीस परसेंट की कंडीशन हो जाती है, उन्हें पैंतीस पैंतीस परसेंट अंक लाना अनिवार्य है। परीक्षा के लिए आवेदन प्रपत्र जमा करने संबंधित दिशा निर्देश और कार्यक्रम। राजकीय, राजकीयकृत, कस्तूरबा, मॉडल प्रोजेक्ट, अल्पसंख्यक, गैर सहायता प्राप्त और अनुदानित विद्यालय के छात्र छात्रा इस प्रतियोगी परीक्षा हेतु ऑनलाइन परीक्षा आवेदन प्रपत्र भर पाएंगे। संबंधित छात्र छात्रा परीक्षा आवेदन पत्र भरने के लिए अपने जिला, विद्यालय तथा अन्य तथा वांछित जानकारी वेबसाइट पर प्राप्त कर सकते हैं। परीक्षा भर का फॉर्म भरने के लिए बीस पाँच दो हज़ार तेईस, मतलब बीस मई दो हज़ार तेईस से नौ जून दो हज़ार तेईस के बीच में बच्चे इसकी वेबसाइट पर जाकर फॉर्म को फिल कर सकते हैं। प्रवेश पत्र डाउनलोड करने की तिथि उन्नीस छः दो हज़ार तेईस होगी और जो आपकी परीक्षा होगी वो चौबीस छः दो हज़ार तेईस, मतलब लगभग एक महीने का समय आपको परीक्षा के लिए दिया जा रहा है। मैं आशा करता हूं कि मैं इस प्रतियोगी परीक्षा के बारे में, इस छात्रवृत्ति योजना के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी दे पाया हूँ। अगर कोई जानकारी मैं नहीं दे पाया हूँ तो डिस्क्रिप्शन में हमारा एक व्हाट्सअप ग्रुप है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं आगामी जानकारी के लिए, तथा कोई क्वेश्चन क्वेरी के लिए आप हमारा व्हाट्सअप नंबर जो आपको डिस्प्ले पे दिखाई दे रहा होगा आप उस पर मैसेज छोड़ सकते हैं, तथा कोई अन्य जानकारी इसके बारे में लेना चाह रहे हो, इस प्रतियोगी परीक्षा के बारे में, या अन्य किसी प्रतियोगी परीक्षा जैसे सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल, किसी स्कॉलरशिप एग्जाम या कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की अगर आप तैयारी करना चाह रहे हैं, उसके बारे में कोई जानकारी लेना चाह रहे हैं, तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं तथा वहाँ पर अपना क्वेरी छोड़ सकते हैं। अगर आप इन परीक्षाओं की तैयारी करना चाह रहे हैं या इस स्कॉलरशिप एग्जाम की तैयारी करना चाह रहे हैं या आगामी आने वाली किसी भी परीक्षा की तैयारी करना चाह रहे हैं, तो आप हमारा प्ले स्टोर से दक्षम ऑफिसर्स अकेडमी का एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर आपको बहुत ही कम खर्च में इन सभी एग्जाम्स की तैयारी कराई जाती है। तथा आप हमारे साथ में ऑनलाइन तथा ऑफलाइन यूट्यूब के माध्यम से तथा ऑफलाइन हमारी क्लासेस जो कि मेरठ के अंदर चलती हैं, आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं तथा अपनी परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं। धन्यवाद।